ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਹਰ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਦੇ ਲਈ ਹੁਣੇ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰੋ number 1 news app Dainik Savera Times.
उन्होंने लगभग 200 लोगों पर मुकदमे कायम किए तो उन्होंने कहा कि यहाँ के जो विधायक हैं सिटिंग, ये भी कर्फ्यू के दौरान घूमते रहे हैं, इनका भी रोल है इस दंगे को भड़काने बढ़ाने में। उसमें मुख्तार अंसारी जेल गए कि मुख्तार के ऊपर पाँच बार प्राणघातक हमले हुए। न कि उत्तर प्रदेश सरकार बदले की भावना से अपने एक राजनीतिक विरोधी को कोई झूठी कहानी रख रच करके, जैसा कि उनके लोग बक रहे हैं, उसके लिए उसका अंत कर दे। उत्तर प्रदेश राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ट आई है और उन्होंने कहा है कि ये मुकदमों का ट्रायल बाधित है, आप इनको पंजाब स्टेट से हमारी स्टेट ट्रांसफ़र करिए। ये Ambulance और उससे जेल से कोर्ट जाना, कोर्ट से जेल आना, अपराध क्या हुआ?
सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब के एक जेल में बंद मुख्तार अंसारी को 15 दिनों के अंदर यूपी पुलिस को सौंपने का आदेश दिया है। अब इस पूरे मामले में कई सारे विवाद भी जुड़ते जा रहे हैं, कई सारे विरोधाभासी बयान और स्टेटमेंट्स भी आ रहे हैं, लेकिन इस सब पर सबसे ज़्यादा जो करीब से इस पूरे मामले को जानते हैं अफजाल अंसारी, सांसद भी हैं और मुख्तार अंसारी के भाई भी, उनसे बात करते हैं। सर, थोड़ा सा तफसील से कि इस पूरे मामले की जो शुरुआत हुई थी वो कहाँ से हुई थी, कैसे मुख्तार अंसारी जेल गए और अब इस पूरे मामले को जो ये आरोप लग रहा है कि पंजाब पुलिस बचाने का प्रयास कर रही थी, सुप्रीम कोर्ट को इंटरवीन करना पड़ा, क्या है पूरा मसला सर?
देखिए, 25 अक्टूबर 2005 को मुख्तार अंसारी जुडिशियल कस्टडी में जेल गए। कारण बना उनके अपने क्षेत्र, निर्वाचन क्षेत्र मऊ में, जहां वो 25 सालों से विधायक हैं और पांच बार वहां की जनता ने उन्हें चुना है, वहां पर दंगा भड़का था। उसके बाद 14 अक्टूबर के दंगे में 17 अक्टूबर को डीएमएसपी हटाए गए और जो नए एसपी आए उन्होंने लगभग 200 लोगों पर मुकदमे कायम किए। तो उन्होंने कहा कि यहाँ के जो विधायक हैं सिटिंग, ये भी कर्फ्यू के दौरान घूमते रहे हैं, इनका भी रोल है इस दंगे को भड़काने बढ़ाने में। उसमें मुख्तार अंसारी जेल गए। आज साढ़े पंद्रह साल हो गया। जेल में जाने के वक्त या उससे पहले का एक मुकदमा वो दंगे वाला और एक मुकदमा और था। इस समय यूपी सरकार ने जो सुप्रीम कोर्ट में लिस्ट दी है अपनी याचिका में, उसमें पंद्रह मुकदमे का उल्लेख किया है कि उनके खिलाफ MP MLA special court Allahabad में ये पंद्रह मुकदमे विचाराधीन हैं और वो पंजाब की जेल में हैं और वो आ नहीं रहे हैं, तो आप उनका आदेश कर दीजिए कि वो स्टेट इनको हमारे यहाँ दे दे ताकि इनका ट्रायल पूरा हो। हालांकि ये बिल्कुल गलत था कि वो आ नहीं रहे हैं <laughs> या उनकी पेशी नहीं हो पा रही या उनका ट्रायल बाधित है, क्योंकि उस कोर्ट में जो भी मुख्तार अंसारी के मामले थे उनका ट्रायल चल रहा था वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से और उनके वकील हर तारीख पे कोर्ट पे उपस्थित रहते थे। अब तीन मुकदमों का ट्रायल इसी तरह से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से लखनऊ में हुआ है, देश की, प्रदेश की राजधानी है, और दो महीना पहले उनके जजमेंट आए हैं, एक्विटल हुआ उनका।
तो ये कहना कि ट्रायल नहीं हो रहा था, ये यूपी पुलिस गलत कह रही है।
पुलिस नहीं, यूपी सरकार गलत कह रही है, यूपी सरकार ही गलत कह रही है कि ट्रायल बाधित था। ट्रायल बाधित था तो दो महीने पहले तीन केस का जजमेंट कैसे आता? और यहाँ भी लगातार बहस चल रही है, मुख्तार का वकील बहस कर रहा है, एक मामला बिल्कुल अंतिम स्टेज पे है, वो इससे पहले कई बार बहस पूरी हुई, जजमेंट रिजर्व हुआ और जज साहब ट्रांसफ़र हो गए, इसलिए नहीं हो पाया। अब तो बिल्कुल लास्ट स्टेज पे है। आपको पता है, सबको पता है कि कोरोना महामारी का प्रकोप मार्च में शुरू हुआ, पहले से हो गया था फरवरी से, लेकिन मार्च में लॉकडाउन लग गया और उस अवधि में माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने भी आदेश किया और पूरे देश में कहीं भी कोई विचाराधीन बंदी फिजिकल पेशी से उसको छूट दी गई न्यायालय में। यहाँ तक कि कोई बाहर से पकड़ लिया गया कोई नए क्राइम में तो उसको भी सीधे जेल नहीं भेजा जाता था, पहले पंद्रह दिन क्वारंटाइन किया जाता था, उसके बाद वो जेल दाखिल किया जाता था। वकील पैरवी करते थे या फिजिकल उपस्थिति उनको इजाज़त होती थी तो उनकी होती थी, मुलजिम तो कहीं नहीं जाता था।
तो मतलब अगर पंजाब से उनको यूपी नहीं लाया जा रहा था तो इसका एक बड़ा कारण ये कारण ये भी था कि एपिडेमिक था, कोरोना था।
वजह बड़ा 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 कारण बड़ा कारण जी जी, और फिर वो बीमार भी थे। यहाँ कोर्ट की तरफ से गया वहाँ कई बार कि उनको इस केस में इस केस में भेजा जाए। दरअसल इसके पीछे जो असली वजह है वो दूसरी है और ये सब सुप्रीम कोर्ट तक आ गया। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद जिस तरह से बीजेपी के जिम्मेदार मंत्रियों ने और उनके प्रदेश के अध्यक्ष ने पब्लिकली बयान दिया कि अब उत्तर प्रदेश की पुलिस की गाड़ी लाएगी और किस बॉर्डर पर वो गाड़ी पलट जाएगी, ऐसी जिससे कि एक लोगों में आशंका बढ़े कि भाई कहीं उनके साथ कोई अनहोनी तो नहीं होगी। तो उसकी वजह जब इस तरह के बयान जिम्मेदार लोगों के आने लगे तो शक हुआ। उनकी पत्नी की तरफ से महामहिम राष्ट्रपति को और सबको लिखा गया। और हमें तो अजीब लगता है कि देश में रूल ऑफ लॉ है, हमारी स्वतंत्र न्यायपालिकाएं हैं जिन पर हम सबको गर्व है, और इस मामले में जबकि मुख्तार अंसारी खुद मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली है, एक सीनियर एमएलए है, पांच बार से विधायक है, उसका मामला है और उत्तर प्रदेश राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ट आई है और उन्होंने कहा है कि ये मुकदमों का ट्रायल बाधित है, आप इनको पंजाब स्टेट से हमारी स्टेट ट्रांसफ़र करिए।
और सारे बहस को सुनने के बाद एक निर्णय पे पहुंची है सर, हाँ सुप्रीम कोर्ट सर्वोच्च न्यायालय, और आदेश किया कि दो सप्ताह के अंदर इनको बांदा जेल शिफ्ट कर दीजिए और कह दिया कि वहाँ जो MP MLA special court Allahabad की है वो तय करे कि मुख्तार अंसारी को किस जेल में रखा जाना है। इसके बाद और कुछ था ही नहीं, ये तो इस पे अमल होना है और होगा, लेकिन कंट्रोवर्सी कर,
तो आप लोगों का एप्रीहें हाँ एप्रीहेंशन क्या है? अब तो देखिए सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, उनको शिफ्ट करना है, उनकी पत्नी की तरफ से महामहिम को एक जो आशंका है यूपी ले जाने के वक्त कोई कोई घटना ना हो जाए, उसको लेके आप लोग क्या चाहते हैं कि अब स्मूथली?
हाँ एकदम होना है। देख, हम हम बस चाहते हैं कि हर व्यक्ति के जीवन की रक्षा करना सरकार का दायित्व है। अगर वो व्यक्ति जुडिशियल कस्टडी में है तो ये जिम्मेदारी दोगुनी हो जाती है। और इस मामले में जब खुद राज्य सरकार गई है, सर्वोच्च न्यायालय का आदेश हुआ है और तब वो व्यक्ति सौंपा जा रहा, तो उसकी सुरक्षा करना चार गुना ज़्यादा, चार गुना ज़्यादा जिम्मेदारी हो जाती है। इसमें माननीय सर्वोच्च न्यायालय को भी इसका संज्ञान लेना चाहिए। ये बड़बोलापन जो हुआ है उन लोगों के खिलाफ इसका एक्शन होना चाहिए और इसकी मॉनिटरिंग होनी चाहिए कि उनके आदेश पर अगर भेजा जा रहा जेल ट्रांसफ़र इसलिए कि वो न्यायिक प्रक्रिया में हिस्सा लें और उनके मुकदमों का, उनके विरुद्ध लगे गए आरोपों का ट्रायल हो, न कि उत्तर प्रदेश सरकार बदले की भावना से अपने एक राजनीतिक विरोधी को कोई झूठी कहानी रख रच करके, जैसा कि उनके लोग बक रहे हैं, उसके लिए उसका अंत कर दे। तो इस पे तो सुप्रीम कोर्ट की साख को भी बहुत बड़ा बट्टा लगेगा। स्वतः संज्ञान लेना चाहिए। सरकार अपनी साख से समझौता कर सकती है, लेकिन हमारे देश की न्यायपालिका कतई नहीं करेगी। मेरा हृदय कहता है कि ऐसा नहीं होगा, लेकिन ये लोग दहशत बनाए हुए हैं।
देखिए अफजाल जी, सबसे बड़ा आरोप ही यही है कि मुख्तार अंसारी को पंजाब सरकार बार-बार अपने यहाँ रोक के रखी है और उसको यूपी पुलिस को ट्रांसफ़र नहीं कर रही है। ये जो प्रिविलेज मिल रहा है ना उनको पंजाब में, जो दो साल से वो वहाँ के जेल में है, इस यही सबसे बड़ा डाउट उठाता है, सबसे बड़ी शंका जो है इसी बात को लेके है कि आखिर क्या वजह है कि इतनी बार यूपी पुलिस ने कोशिश की। एक विवाद अभी Ambulance को लेके हुआ, आपने देखा कि उस Ambulance को यूपी का है, पंजाब का है, जितने अथॉरिटी हैं सब डिनाई कर रहे हैं। तो इसी वजह से सबसे ज़्यादा सवाल उठ रहा है।
नहीं, देखिए, ये Ambulance वाली बात और व्हील चेयर पे क्यों दिखा, ये तो आ, बात को नया टर्न देने की कोशिश है, क्योंकि हमने वो सच्चाई, वो तथ्य मीडिया के माध्यम से दुनिया के सामने रख दिया। और वो तथ्य ये है कि ये सच है कि मुख्तार के विरुद्ध जो भी 10 या 15 मुकदमे विचाराधीन हैं उनका ट्रायल कोर्ट में हो, अधिकार बनता है उनका जिन्होंने आरोप लगाया है, उस आरोप के समर्थन में चार्जशीट है तो ट्रायल होना चाहिए न्यायालय में, न कि मंत्री या विरोधी कोई नेता इसके आड़ में राजनीति करे और अपने राजनीति का मुद्दा बनाए और ये कि हम तो उसको लाए, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। न्यायपालिका ये अपना काम करेगी, उसको होने दिया जाए। घबराहट क्या है, क्यों ये इस तरह की गुनाह सोच रहे हैं? उसकी वजह यह है कि मुख्तार के ऊपर पांच बार प्राणघातक हमले हुए हैं। पहली बार जब बीजेपी की सरकार थी तब पंद्रह जुलाई 2001 को उसरी चट्टी पर मुख्तार के ऊपर हजारों गोलियां चलाई गई। इस घटना में तीन लोग मारे गए, नौ लोग गोली से बुरी तरह इंजर्ड हुए, मुख्तार भी घायल थे। इस घटना का मुख्य अभियुक्त अभियुक्त जो है वो ब्रजेश सिंह, त्रिभुवन सिंह, जो बहुत ही गोद में बैठा हुआ है, चहेता है उत्तर प्रदेश सरकार के मुखिया का, उस ब्रजेश सिंह को बचाना है, क्योंकि मुकदमा उसी एमपी एमएलए कोर्ट, उसी इलाहाबाद की MP MLA court special court में मुकदमा है। नौ लोग इंजर्ड विटनेस हैं। वो जमानत मांगने गया वो आदमी, और उत्तर प्रदेश के हाई कोर्ट ने, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने उनकी जमानत खारिज करके हुए जो फैसला लिखा है उसमें लिखा है कि यह एकदम जघन्य कांड है जिसमें नौ लोग गोली से जख्मी जीवित हैं, गवाह हैं। जो आदमी एक छोटी सी पेरोल कोर्ट की मिली थी दो उन्नीस सौ छियासी में, जो 24 साल तक फरार रह के पाँच लाख का इनाम उसके ऊपर घोषित रहा और क्राइम पे क्राइम करता गया, वो ब्रजेश सिंह आप शायद जानते ना हो, मैं आपको बता दूंगा, एक डेट के साथ बता देता हूं। बॉम्बे में एक बहुत बड़ी घटना हुई थी। दाऊद इब्राहिम जो अंतर्राष्ट्रीय अपराधी है, उसके सगे बहनोई इस्माइल कास्कर की हत्या हुई थी 26 जुलाई उन्नीस सौ बानवे को। हत्या करने वालों में जो मेन अक्यूज था वो घायल था, पुलिस ने उसे पकड़ा और वो जेजे हॉस्पिटल में एडमिट किया गया। उस जेजे हॉस्पिटल में घुसकर 12 सितंबर उन्नीस सौ बानवे को उस शैलेश हल्दानकर नामक व्यक्ति और उसके साथ साथ हॉस्पिटल के स्टाफ और दो पुलिस वाले गोलियों से छलनी कर दिए गए। इस घटना को अंजाम देने वाले दो लोग यहाँ मौजूद हैं। एक सुभाष ठाकुर जो फतेहगढ़ की जेल में आजीवन कारावास सजा काट रहा, और दूसरा ब्रजेश सिंह जो 2008 से बनारस सेंट्रल जेल में है। ये दोनों को अक्यूज्ड हैं दाऊद इब्राहिम के। एफआईआर मंगा लो, डेट बता दिया। पहला नाम दाऊद इब्राहिम, दूसरा नाम ब्रजेश सिंह। अब वो ब्रजेश सिंह गोद में बैठा हुआ है उत्तर प्रदेश सरकार के, एमएलसी हो गया, उसका बेटा एमएलए है। वो चाहते हैं कि मुख्तार अंसारी अगर गवाही दे देंगे उसके खिलाफ, उसका भविष्य खत्म हो जाएगा। इसलिए वो उनके लिए आमादा हैं कि किसी भी तरह से मुख्तार को और उनके गवाहों को चाहे मार देना पड़े, मार दिया जाए, लेकिन बरजेश को बचा लिया।
मतलब आप लोग को यही डर है कि अगर उत्तर प्रदेश में मुख्तार अंसारी को लाया जाता है तो उनके जान को, उनके प्राण को खतरा है, पहली बात।
हम्म।
लेकिन आरोप तो ये है कि दो साल से आपको, आप लोगों पे जो आरोप है कि पंजाब की सरकार, पंजाब की पुलिस मुख्तार अंसारी को बचा रही थी, इसके पीछे क्या कारण
मुझे ये एक पॉलिटिकल स्टैंड इनका लगता है। असल में कुछ नहीं है इनके पास। जो मुद्दा होना चाहिए ऐसी पार्टी के पास जिसको कल चुनाव में जाना है,
हम्म।
ये कह नहीं सकते जा कर के कि हमने बढ़ती हुई महंगाई पे नियंत्रण पा लिया। ये पब्लिक के बीच में ये कह नहीं सकते कि हमने गिरती हुई कानून व्यवस्था की स्थिति में सुधार किया। ये पब्लिक के बीच में ये कह नहीं सकते कि हमने भ्रष्टाचार खत्म कर दिया, चरम पर भ्रष्टाचार पहुंच गया। ये कह नहीं सकते कि हमने बेरोजगारों को रोजगार दे दिया। ये कहेंगे क्या, महिलाओं की रोज आबरू लूटी जा रही।
नहीं, मैं समझ गया। मेरा देखिए दे, देखिए दो चीज, हाँ
तो ये सब कुछ है नहीं तो पॉलिटिकल स्टैंड क्या बनाया जाए? पंजाब वाले बचा रहे हैं, हम जो है बस एक जीत रहे हैं। हम जी, अब एक मुद्दा तो खत्म हो गया ना, एक ही मुद्दा था, इमरान खान की क्या शादी हुई है, पाकिस्तान में किस तरह से हमारा मोर्चा लगा हुआ है, चीन का था, पाकिस्तान का था, हिंदुस्तान की बात कहाँ थी। अब, अब इमरान खान से लव लेटर लिखा जा रहा, अब दोस्ती हो गई, मुद्दा खत्म हो गया पाकिस्तान।
देखिए देखिए लोग देखिए लोग जानना चाहते हैं, चूंकि आप उनके भाई भी हैं, सांसद भी हैं, परिवार भी हैं, दो चीज़ें, एक तो पंजाब सरकार के ऊपर जो आरोप लग रहा है और दूसरा ये Ambulance किसका था, Ambulance को लेके भी कई सारी जी
आप, आप अब दो मिनट में बताता हूँ। आप बहुत ही सीनियर प्रेस के हैं, आप पता कर लो पंजाब में भी उनके जो जेल मैनुअल है उसको देख लीजिए।
जी।
इस बात के स्पष्ट प्राविधान है
हम्म।
कि अगर कोई प्रिजनर जिसे कोर्ट जाना आना है और वो अस्वस्थ है तो वो रिक्वेस्ट कर सकता है कि उसे Ambulance की सुविधा दी जाए।
हम्म। हम्म। जी।
और इस बात का प्राविधान है, कानून है वहाँ कि प्रिजनर, प्रिजनर अगर उसका खर्च वहन करे तो उसे एज ए टैक्सी ये सुविधा प्रदान की जाएगी।
हम्म। हम्म। जी ठीक है।
इतना ही सिर्फ हुआ है, लेकिन ये व्हीलचेयर कहाँ से आ गई, ये, ये Ambulance कहाँ से आ गई, वो तो बुलेट प्रूफ है, उसमें सैटेलाइट वो लगा है, वो क्या है क्या।
ये तो अलका अलका राय कह रहे हैं कि लग्जरी लग्जरी कार की तरह है।
अरे आप बताइए, अलका राय तो अभी दो दिन पहले तक कहती रही कि जल्दी मुख्तार को भेजा जाए, मेरे मुकदमे का ट्रायल रुका हुआ है। मैंने बताया आपके माध्यम से देश की जनता को कि 3 जुलाई 2019 को अलका राय का जो मुकदमा था उसका ट्रायल पूरा हो गया और दिल्ली की Rouse Avenue special court CBI उसका निर्णय आ गया, मुख्तार दोष मुक्त कर दिया गया, बरी कर दिया गया। लेकिन अब वो कहती हैं कि मेरा मुकदमा, अब पूछ के, आप पूछ के बता दो कि कहाँ मुकदमा उनका चल रहा।
तो आप तो आप लोग, आप ये मानते हैं कि आपके और आपके परिवार ने, मुख्तार अंसारी ने उस एंबुलेंस को हायर किया पे करके?
मुझे, मैं देखिए, पहली चीज़ तो ये कि मैं मोहाली था नहीं, न गया था। मैं ये जो आप प्रस्तुत कर रहे हैं, मैं टीवी में और हर जगह देख रहा हूँ कि एक एंबुलेंस गई है और वो उतरे हैं, बस तो वही दिख रहा।
वो तो वीडियो चित्र में दिखा,
तो इसी के आधार पे मैं ये कह सकता हूँ कि अगर इस्तेमाल हुआ है तो ज़रूर एज ए टैक्सी। अब उत्तर प्रदेश की टैक्सी,
बाराबंकी में रजिस्टर्ड है, वहां अस्पताल ही नहीं है।
हाँ, लेकिन वो बाराबंकी का रजिस्टर्ड है, सत्रह में रजिस्ट्रेशन फेल हो गया है, सत्रह में रजिस्ट्रेशन फेल हो गया है। लेकिन अब तो बाराबंकी ने ही कहा है कि अलका राय नाम की एक डॉक्टर साहब हैं, उनकी अपनी एंबुलेंस है। अब अलका राय ने भी एक एफआईआर फाइल की है, ये एंबुलेंस गर्दन में लटक गई है सब लोगों के। पूछा हमने कई लोगों से कि ये एंबुलेंस और उससे जेल से कोर्ट जाना, कोर्ट से जेल आना, अपराध क्या हुआ? कोई हमें बताए इसमें अपराध क्या हुआ?
कोई ओन
बड़े बड़े डीजी रिटायर लोग टीवी पे बहस करके चले गए, उसमें असलहे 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 भरे हुए हैं, वो विधायक निधि के बजट से खरीदी गई है।
तो कोई अस्पताल ओन ही नहीं कर रहा है उसे।
अरे कुछ पता करिए, जाके देखो पहले बुलेट प्रूफ है कि नहीं, जाके देखो कि पहले उसका अलका राय नाम की महिला है कि नहीं, जाके देखिए कि मऊ में उसने एफआईआर तक कराई है। सवाल इस बात का है कि अपराध क्या हुआ, सिर्फ टर्न देना है, उस विषय से टर्न दो कि ब्रजेश सिंह चर्चा का विषय न बन जाए। मुख्तार अंसारी की गवाही में ब्रजेश सिंह चर्चा का न विषय बन जाए, उसी को तो बचाना है। मुख्तार अंसारी के वो उस घटना में जो लोग घायल गवाह थे, गौस मोहिउद्दीन तन्नू, जफर उर्फ चंदा, अफरोज खां, तौकीर और शाहिद, इन सबके लाइसेंस निलंबित, लाइसेंस निलंबित, हथियार जमा। दुनिया गवाह को, अभियोजन के गवाह को सुरक्षा प्रदान करती है, लेकिन ब्रजेश सिंह के खिलाफ गवाह है। ब्रजेश सिंह दाऊद इब्राहिम का फाइल ही है, दाऊद इब्राहिम से तो बदबू आती है, लेकिन उसके चहेते ब्रजेश सिंह के, उसके को अक्यूज्ड ब्रजेश सिंह को गोदी में बैठा करके सुरक्षित बचाने का प्रयास है।
अच्छा सर, कंक्लूड करते हैं। कंक्लूड ये कि पंजाब से उनको यूपी लाया जाए, उसमें कोई परिवार को आपत्ति नहीं है, जान की सुरक्षा हो।
सिर्फ सिर्फ एक चीज, सिर्फ एक वो प्रोटेक्शन मिलना चाहिए, लाइफ का प्रोटेक्शन, क्योंकि ये विरोधी सरकार है।
आप हाँ,
मुख्तार पांच बार हरा चुके हैं योगी और योगी की पार्टी और योगी के कैंडिडेट को, फिर चुनाव सामने है, फिर हालत खराब है, जनता के बीच में मुद्दे रह नहीं गए जो जनता के रोजी रोटी के सवाल के हैं। पाकिस्तान का मुद्दा खत्म हो गया, इमरान खान से मोहब्बतनामा लिखा जा रहा, तो इस वक्त मुख्तार अंसारी को मुद्दा बना दो, पंजाब की सरकार को मुद्दा बना दो। बात समझ में नहीं आती। मुख्तार की जन्मभूमि उत्तर प्रदेश है, मुख्तार की कर्म भूमि उत्तर प्रदेश है, मुख्तार कहाँ जाएगा? मुख्तार के बाप दादा इसी मिट्टी में पैदा हुए और इसी मिट्टी में दफन हो गए। मुख्तार के बाप दादा से भी कहा गया था, ब्रिगेडियर उस्मान से मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा था कि पाकिस्तान का बंटवारा हो रहा है, चलिए हमारे साथ पाकिस्तान का पहला सेना का जनरल बनेंगे। ठोकर मार दिया था ब्रिगेडियर उस्मान ने, ना हम इस मिट्टी में पैदा हुए, हमें इस मिट्टी में दफन होना है। और 1948 में पाकिस्तान से लड़ी गई पहली जंग में ब्रिगेडियर उस्मान अपनी मातृभूमि की रक्षा करते हुए नौशेरा बॉर्डर पर शहीद हो गए। झांगर घाटी को फिर से जीत के हिस्सा बनाया था उन्होंने, नौशेरा घाटी को फिर से बचाया था उन्होंने भारत के हक में। उन्हें महावीर चक्र मिला। हम उस परिवार के वंशज हैं। डॉक्टर मुख्तार अहमद अंसारी जो इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे, 1926 और 27 में जब मोतीलाल नेहरू महासचिव थे, हमारे परिवार में 12 स्वतंत्रता संग्राम सेनानी हैं जिन्होंने देश की आज़ादी की लड़ाई लड़ी है, जो देश की हर तरह के लिए, देश के निर्माण में, देश की रक्षा में अपने प्राणों तक की आहुति दी है। और आज हमको ऐसे प्रस्तुत किया जाता है, हमारे परिवार को, मुख्तार अंसारी को ऐसे प्रस्तुत किया जाता है। उस सजायाफ्ता बंदी है क्या? स्वाभिमान के साथ, सम्मान के साथ समाज में जीत जीता है। मुख्तार अंसारी को माफिया डान, अपराधी, अपराधी कैसे कह सकते हैं? जिस आदमी को किसी न्यायालय ने आज तक गुनहगार साबित नहीं किया, उस आदमी को कैसे मीडिया के साथी और भारतीय जनता पार्टी के नेता गुनहगार कहते हैं? मुख्यमंत्री सदन के अंदर शर्म नहीं आती अपने सदन के एक सदस्य को गुनहगार करता है। यह अधिकार नहीं उनको, मुख्यमंत्री हो सकते हैं, लेकिन यह अधिकार देश में न्यायपालिका को सिर्फ है, और वो भी मुकदमे के विचारण के पश्चात अगर वो समझती है कि ये दोषी है तभी उसे गुनाहगार कर सकती है। ये लोग तो अपना मनमानी कर रहे हैं। हम्म।
सर धन्यवाद। तो साफ तौर से अफजाल अंसारी, मुख्तार अंसारी के भाई किस तरह से अपनी परिवार की विरासत को भी बता रहे हैं और ये भी बता रहे हैं कि इस पूरे मामले में कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश की सरकार की जो भूमिका है उसको लेकर कई सारे सवाल उठते हैं। उनका परिवार सिर्फ ये चाहता है कि मुख्तार अंसारी को पंजाब के मोहाली जेल से अगर उत्तर प्रदेश लाया जाता है तो उनकी जान माल की पूरी सुरक्षा की गारंटी हो और कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट की मॉनिटरिंग में ये सारा चीज़ हो। कैमरामैन आकाश के साथ अजय झा, Dainik Savera TV.
All world open challenge 17 time gold medalist Mian Rafiq Mohammad, ਪੰਡਿਤ, ਮੌਲਵੀ, ਬੇਗਮ, ਤਾਂਤਰਿਕ, ਇਹਨਾਂ ਚੋਰਾਂ ਠੱਗਾਂ ਤੋਂ ਸਾਵਧਾਨ। ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਵਸ਼ੀਕਰਨ, ਸੱਟਾ ਨੰਬਰ, ਲਵ ਮੈਰਿਜ, ਪਤੀ ਪਤਨੀ ਚ ਅਣਬਣ, ਵਿਦੇਸ਼ ਚ ਪੱਕਾ ਹੋਣਾ, ਕਾਰੋਬਾਰ ਦਾ ਨਾ ਚੱਲਣਾ, ਸਿਰਫ 31 ਘੰਟਿਆਂ ਵਿੱਚ ਸਮਾਧਾਨ। Free free free. Mian Rafiq Mohammad, mobile 84374 94647, 84374 94648। ਪੰਡਿਤ ਰਾਧੇ ਸ਼ਰਮਾ, ਚਮਤਕਾਰ ਹੁੰਦੇ ਵੇਖੋ ਆਪਣੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ। 24 ਘੰਟੇ ਵਿੱਚ ਪਾਓ ਹਰ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦਾ ਹੱਲ। ਮੁਸਲਮਾਨੀ, ਰੂਹਾਨੀ ਅਤੇ ਕਾਲੇ ਇਲਮ ਦੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ। ਮੇਰੇ ਕੀਤੇ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਕੱਟ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਮੋਹਣੀ ਵਸ਼ੀਕਰਨ ਕਰਵਾਓ, ਮਨਚਾਹਾ ਪਿਆਰ ਪਾਓ, ਲਵ ਮੈਰਿਜ, ਸੌਤਨ ਦੁਸ਼ਮਣ ਤੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ, ਤਲਾਕ ਕੇਸ, ਜ਼ਮੀਨੀ ਝਗੜਾ, ਨੌਕਰੀ ਕਾਰੋਬਾਰ ਚ ਰੁਕਾਵਟ, ਵਿਦੇਸ਼ ਯਾਤਰਾ, ਲਾਟਰੀ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਸੱਚਾਈ ਜਾਣੋ। ਲਾਟਰੀ ਨੰਬਰ ਪਾਓ 649 ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਲੋਟੋਮੈਕਸ, ਤੁਹਾਡੀ ਹਰ ਗੱਲ 100% ਗੁਪਤ ਰੱਖੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਪਿਆਰ ਵਿੱਚ ਧੋਖਾ ਖਾਏ ਪ੍ਰੇਮੀ ਪ੍ਰੇਮਿਕਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜ਼ਰੂਰ ਮਿਲੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਪਿਆਰ ਟੁੱਟਣ ਨਹੀਂ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਮੋਬਾਈਲ 98768 04580 85588 38617।